Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए HDFC के शेयर में आज की डेट में बड़ा धमाका हुआ। आपने देखा धमाका तो जोर का था, Loan Growth की खबर से ये बहुत बड़ा धमाका आपके सामने हुआ। और आज की डेट में जो मार्केट को भगाया उसका मेन कारण HDFC था। कल की डेट में कौन था? मेनली टीसीएस, आज HDFC. देखिए धीरे धीरे ये बड़े प्लेयर एक्टिव होते जा रहे हैं वोल्केनो की तरह और ऐसे ऐसे ब्लास्ट आपको करते हुए देख रहे हैं। HDFC आज ही नहीं, मैं कहूंगा पिछले पांच सात दिनों से बिल्कुल धीरे धीरे करके ग्रोथ, और आज इसने बड़ा धमाका आपके सामने कर दिया। अब जरा देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं आज के मार्केट की डिटेल्स में। आज अगर आप मार्केट को देखो तो फाइनेंशियल सर्विस छाया रहा, जिस HDFC में अकेले सात से आठ परसेंट की तेजी देखने को मिली। HDFC अपने आप में मार्केट में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर है, यानी कि देखिए पूरा का पूरा फाइनेंशियल सर्विस तीन परसेंट के आसपास तेजी रही। निफ्टी बैंक में देखिए दो परसेंट की तेजी रही। उसके बाद अगर आप देखोगे तो प्राइवेट बैंक मेजर था यहाँ पे, और बाकी का सेक्टर ऑलमोस्ट डाउन ही था, थोड़ा रियलिटी अप था। और लेकिन यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विसेज में भी HDFC, साथ के साथ Chola finance, HDFC bank, Bajaj finance ये मेजर, लेकिन सबसे बड़े ये दो, चोला फाइनेंस और HDFC. अब HDFC की हम बात करते हैं। देखिए एचडी शेयर को अगर आप देखते हो आज की डेट में जो हाई इसका था 1943 का हाई इसने बनाया, लेकिन यहां पे देखिए 40 परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली है, जो कि एक अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। और ओवरऑल 1920, 1920 के आसपास का लास्ट प्राइस आप जरूर देख रहे हो, लेकिन ओपन कहां पे हुआ था? 1800 पे ओपन हुआ था। कल की क्लोजिंग से 15-20 पॉइंट ऊपर ओपन होके और इतनी बड़ी तेजी इसने दिखाई, बहुत ही जबरदस्त मैं कहूंगा। लेकिन इसके अलावा जो खबर थी मेन, उस खबर को देखिए। सबसे पहले ये रिपोर्ट कल की रिपोर्ट है, ये ऑलमोस्ट चार बजे आफ्टर मार्केट आवर्स आई थी, जहां पे कंपनी ने अपनी डिटेल बताई थी, ग्रोथ के बारे में बताया था। तो देखिए क्या बताया था कंपनी ने कि भैया बारह परसेंट हमारा लोन एप्लीकेशन जो हमें रिसीव हुई है वो ग्रो हुई है पिछले साल इस क्वार्टर में के कंपैरिजन में बारह परसेंट, जो कि आप आपको यार ये तो बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही पॉजिटिव खबर है, डेफिनेटली अच्छी खबर है, पॉजिटिव खबर है, इसीलिए यहाँ पे इन्वेस्टर अट्रैक्ट हुए इस खबर की तरफ। उसके अलावा कंपनी ने कहा भी जो हमारे लोन अप्रूवल है वो नाइन परसेंट ग्रो हुए पिछले साल, यानी कि पिछले साल तो कोई कोरोना कोविड था नहीं, तो उसके कंपैरिजन में जब कंपनी ने यहाँ पे कहा कि भैया यहाँ पे भी हमें ग्रोथ देखने को मिला है प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात जो कही गई कि लोन का अप्रूवल के अलावा डिसबर्समेंट की बात की गई है कि ये 95 percent of the level corresponding, देखिए पिचानवे परसेंट पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में यहां तक पहुंच चुका है। तो देखिए ऐसे हालात में अगर HDFC 95 परसेंट के लेवल तक पहुंच चुका है तो बहुत ही बढ़िया बात है। और ये नंबर देखिए ये मैं कहूंगा किस तरीके से आप देखिए पिछले साल के कंपैरिजन में receipt number 21%, approvals 31%, disbursement 11%। ये these trends are indicative that business is reverting to pre COVID 19 levels. मतलब आपको दिख रहा है कि हाँ कोविड 19 के लेवल से पहले वाले लेवल पे यहाँ पे बिजनेस जा रहा है, ऐसी पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। और ये रिपोर्ट इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये रिपोर्ट कहीं से इधर उधर न्यूज की रिपोर्ट नहीं है, ये जो रिपोर्ट HDFC ने एक्सचेंज पे दी है उस रिपोर्ट को मैं आपको बता रहा हूं। देखिए HDFC ने एक्सचेंज पे जो दी है और कुछ और डेटा यहां पे दिया गया है। देखिए लोन्स असाइन 3000 करोड़ एज कंपेयर टू, देखिए the corporation assigned loans amounting 3000 crore और पिछले साल कितना था 7000 करोड़। आप देखिए ऑल द लोन्स, अब ये ये पॉइंट देखिए, जो भी लोन यहाँ पे दिए गए हैं वो HDFC bank लिमिटेड को आ, दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए जो इसी की ही एक मान के चलिए प्रमोटर है HDFC, इसी का एक बैंक है। Loans sold in the previous 12 month amounting, पिछले 12 महीने को अगर डेटा को देखा जाए तो 14,000 करोड़ के लोन बेचे गए। आप देखिए यहाँ पे, और पिछले 12 महीनों में जो कि उससे पिछले साल का कंपैरिजन किया जाए तो 23,000 करोड़ के आसपास ये नंबर्स थे। तो ये सारे नंबर्स आपको क्लियरली यहाँ पे कंपनी ने दिए हैं अपनी रिपोर्ट में जो एक्सचेंज को सौंपी गई है। लेकिन आज की डेट में आपने देखा कि शेयर में 7-8% का तेजी आ गई, जिसकी वजह से पूरी की पूरी मार्केट में आप देख सकते हो कि अगर आप देखोगे अलग अलग जगह पे क्यों HDFC भागा, आज का कारण आपको यही देखने को मिल रहा होगा। HDFC में बड़ी जबरदस्त तेजी देखने को मिली है और HDFC के लोन के परसेंटेज ग्रो हुए हैं, और जो कि रिपोर्ट कल ही आ गई थी और उसका असर जो है आज आपको देखने को मिला है। अब मैं HDFC की कुछ और डिटेल्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। 3 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन अपने आप में बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और उसके अलावा अगर आप देखो यहाँ पे कंपनी के ऊपर देखिए फाइनेंशियल कंपनी है, सेल्स ग्रोथ देखिए 18% के आसपास की, प्रॉफिट ग्रोथ जबरदस्त 24% के आसपास का है। तो ये चीजें अच्छे नंबर्स यहाँ पे HDFC के हैं। और इसके साथ साथ मैं कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखाना चाहूंगा। ये एक, एक जबरदस्त मैं कहूंगा शेयर है, लार्ज कैप में ब्लू चिप स्टॉक्स जिनको कहा जाता है, HDFC, HDFC bank, TCS, Reliance Industries, Infosys, ये बड़े नाम है। लेकिन यहाँ पे जब आपको देखना होता है सिचुएशन, कब इन शेयर को खरीदा जाए, कब मौका आपको मिलता है, कब अपॉर्चुनिटीज मिलती है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से शॉर्ट टर्म आप ट्रेड करना चाहते हो तो ये अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी आपको देता है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए जरा सिचुएशन कि पिछले कुछ क्वार्टर में ये देखिए होल्डिंग जो है, अगर मैं म्यूचुअल फंड की होल्डिंग देखूं तो पिछले कुछ क्वार्टर में लगातार म्यूचुअल फंड की होल्डिंग बढ़ी है और ये मान के चले भी 9.4 9.5% के आसपास तक म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग है। अगर फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों की होल्डिंग देखा जाए, क्योंकि मेजरली यहाँ पे प्रोमोटर्स नहीं बल्कि एफआईआई का डेटा आपको देखने को मिलेगा। आप देखिए म्यूचुअल फंड्स के डेटा को देखते हैं सबसे पहले और फिर रिटेल निवेशकों के डेटा को समझेंगे। देखिए 9.44% है मार्च क्वार्टर के कंपैरिजन में जून क्वार्टर में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, ज्यादा नहीं, पॉइंट 0.10% यहाँ पे शेयर्स बेचे गए। अगर आप देखोगे 164 करोड़ शेयर्स थे जो कि 163 करोड़ शेयर्स हो गए, एक करोड़ के आसपास शेयर्स जून क्वार्टर में देखने को मिले। अभी जब लेटेस्ट डाटा आएगा ना तब हम और देखेंगे यहाँ पे कि कितने डाटा म्यूचुअल फंड वालों ने कितने शेयर्स फिर से बेचे हैं। लेकिन एक नजर देखिए, रिटेल निवेशक पांच लाख रिटेल निवेशक यहाँ पे इन्वेस्टेड हैं, 122 करोड़ शेयर्स इनके, बारह करोड़ मैं कहूंगा, बारह करोड़ सत्ताईस लाख शेयर्स इनके पास है, सात परसेंट की होल्डिंग है। अब आपको यार बहुत ही बड़ी ये होल्डिंग है। और सिमिलरली अगर मैं म्यूचुअल फंड के डाटा को फिर से लेके जाऊंगा, आपको दिखाता हूं, देखिए जो नंबर्स अगर हमने कहीं ऊपर नीचे किए हैं तो कितने हैं, सिक्सटीन करोड़ थर्टी एट लाख। देखिए सिक्सटीन करोड़ थर्टी एट, वन सिक्सटी नहीं बल्कि सिक्सटीन करोड़ थर्टी एट लाख है, पहले ये थे सिक्सटीन करोड़ फोर्टी नाइन लाख। तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हो कि दस लाख के आसपास शेयर्स बेचे गए हैं। अब मैं HDFC के नंबर्स पे आपको लेके चलूंगा। नंबर्स यानी कि टेक्निकल एनालिसिस, जरा ध्यान से देखिए टेक्निकल एनालिसिस पार्ट को। आज जहां से झटका लगा है वो बहुत ही खतरनाक हाई वोल्टेज करंट का झटका, मतलब इतनी तेजी से भागा, कहां रुका, वहीं रुका जहां पे 200 डे की सिंपल मूविंग एवरेज थी। अक्सर बड़े-बड़े लोग इसको बहुत सम्मान देते हैं, ये जो लाइन दिख रही है ना आपको, इसको बहुत सम्मान मिलता है कि ये लाइन पार हो जाए, ये लाइन पार हो जाए, लेकिन ये लाइन बहुत ही खतरनाक होती है, ये इतनी जल्दी पार नहीं होती है। और पिछले कुछ दिन यानी कि 24 सितंबर, 24 सितंबर से ये लगातार 1620-30 के आसपास तक गया था, वहां से लेके अब तक जबरदस्त तेजी आपको दिखा रहा है। और शेयर देखिए ऑलमोस्ट मैं कहूंगा 300 पॉइंट की तेजी इसने बिल्कुल दिखाई है इन लेवल तक आते आते। अब इसके साथ साथ ये जो एरिया है वो मेजर एरिया में मंथली से चलूंगा, फिर से आपको डिटेल बताने की कोशिश करूंगा। बड़ी गिरावट के बाद आप देख रहे हो कि कंसोलिडेशन है, फिर से नीचे गिर सकता है, डेफिनेटली पेन कभी भी आ सकता है। अभी भी ये मैं कहूंगा बहुत ही खतरनाक एरिया में इस ब्रेकआउट के लिए ये ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट है। और कुछ पॉजिटिव सिग्नल्स जो आज के मूव के बाद देखने को मिला, आप देखिए आरएसआई पर अगर देखोगे तो ये लेवल जो पिछला रेजिस्टेंस लेवल था वो पार हुआ है, that is a big positive thing. साथ के साथ आरएसआई पर अगर आप देखोगे मंथली पे आपको दिख रहा होगा यार ये तो हमको एक हायर लो बनाता हुआ दिख रहा है, that is again a positive thing. ये देखिए कुछ चीजें जो शेयर में दिखती है पॉजिटिविटी, वो आपके साथ मैं शेयर करने की कोशिश करता हूं। और मैं अगर वीकली पे देखूं तो अब जिस लेवल पे ये जा चुका है फिर से वही ब्रेकआउट का लेवल, वो ब्रेकआउट का लेवल जो पहले भी आया था और फिर से स्टॉक उसी रेंज में जा चुका है, यानी कि 1900 की ये रेंज। एक बार रिजेक्शन, दो बार रिजेक्शन, तीन बार रिजेक्शन और फोर्थ टाइम फिर से वही लेवल पे आया। लेकिन इस बार भी जिस स्पीड से आया है, क्योंकि इस एरिया को पार करने के लिए हमको थोड़ा सा कंसोलिडेशन चाहिए होता है, और मुझे लगता है हाँ अगर कुछ दिन यहाँ पे कंसोलिडेशन मिल जाए या फिर इसको पार करके हल्का करेक्शन आके फिर तेजी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, ये आपके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन फिलहाल इस एरिया में ये फोर्थ टाइम आ चुका है और इस बार तो ये दूसरे हफ्ते के अंदर देखिए बिल्कुल यहां से सीधे आया। सिचुएशन देखिए, तेजी, करेक्शन, फिर से तेजी और ये ऑलमोस्ट करेक्शन, और यहाँ पे देखिए तेजी जरूर आई थी, फिर से करेक्शन। यहाँ पे अपॉर्चुनिटी लग रही थी कि ये इस लेवल को पार कर पाएगा, लेकिन नहीं, फिर से करेक्शन आया। चार हफ्ते का करेक्शन था और फिर दो हफ्ते के अंदर वापस पहुंच चुका है। और साथ के साथ आरएसआई जैसे मैं आपको दिखा रहे थे कि पिछले हाई के लेवल को आज इसने पार किया है, तो कहीं ना कहीं वैल्यू के मामले में, स्ट्रेंथ के मामले में ये लेवल आज पार हुआ, that is a big positive thing. अगर मैं यहाँ पे ये वीकली चार्ट है, सिचुएशन समझते हैं, डेली चार्ट पे देखते हैं इसको। डेली चार्ट पर हम ऑलरेडी आपको कवर किया था डिटेल, लेकिन फिलहाल जो अगली करेक्शन यहाँ पे आएगी मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है वो अगली करेक्शन। बशर्ते ये शेयर इस लेवल के आसपास रहे, अगली करेक्शन चाहे वो फ्लैट कंसोलिडेशन रहे या फिर ब्रेकआउट के नियर, क्योंकि कोई इंपॉर्टेंट लेवल को पार करना इतना आसान नहीं होता। और इंपॉर्टेंट लेवल 200 डे का सिंपल मूविंग एवरेज है, तो झटके के बाद कोई करेक्शन आपको देखने को मिल जाए, पुल बैक देखने को मिल जाए, कंसोलिडेशन देखने को मिल जाए, ये अच्छे सिग्नल यहाँ पे हो सकते हैं। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहे। Thank you, thank you for watching the video.